नूज वाल इंडिया देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूं का जो लराएंग शुरुवात करेंगे खबरों की और पहली खबर पॉड़ी गडवाल से जोहायते हाथ से खेरा लिंग कौत्थिक के मौके पर आयजित क्रिकेट प्रतियोगिता का शुभारम ग्राम सभास के पविथा खेल मैदान में शेत्रे विधायक राजकुमार पौरी द्वारा किया गया उधगाटन मैच में सकनोली ने हुचुई को हराया है लीगाधार परायजित हो रही क्रिकेट खेल पतियोगिता में अभी तक 16 ग्राम सभाव ने एंटरी की है शिरगर शेत्र में नर्भक्षी गुलदार के आतंग को देखते वे वन्विभाग की ओर से शेत्र में पिंजर लगाए गए हैं ग्लावस हाउस के समीब बीती 24 मई को ए गुलदार के कैद होने पर वन्विभाग द्वारा उसका रेस्क्यू किया गया लेकिन बीती रोज श शिकेश में मित्र पुलिस के एक महिला सहे दो सबन स्पेक्टर इन दोनों चार धाम यात्रा पर आने वाले शधालों के लिए बेहत पसंदीदा अफसर बने हुए हैं चार धाम यात्रा पंजिकरन का रहले परिसर में प्रदिन हजारों शधालों पॉंट रहे हैं जो ओफ- की मधुरवानी और वेभार भी शधालों को अपनी और आकरशित का रहा है मदद मिलने पर शधालों इन दोनों अफसर को खूब दुआएं भी देते हुए नजर आते हैं एस पे दिहात लोग जी सिंग ने बताय कि निकलेश और आर्ति को दो और चार साल की दो बेटियां ह जो डालवाला में अपनी नानी के पास रह रही है निकलेश और आर्ति दोनों यात्रा पंचिकरन काराले परिसर में 24 गंटे मौजूद हैं जो शिद्दत के साथ द्धालों के मदद करने का काम कर रहे हैं पर काम कर रहे हैं सभी आत्रियों की सेवा भाव से वो लोग हल्प कर रहे हैं और क्योंकि अभी उनको बेजा जाना अकर संभव नहीं हो पाता तो उनके कही तरह की इशूज होते हैं तो उसको वो लोग हैंडल कर रहे हैं थ्रिवेणी हाट पर नहाने के दुराथ एक युवक गंगा में वहते वहते दूसरे केनारे पर चला गया जल पुलिस राफ के बदसी युवक को वापस त्रिवेणी हाट पर लाई ले आए हैं फलहाल उनका भारगेक्ट किया गया है लोकसभा चुनाफ जैसे जैसे आकर चोणी की तरह बढ़ रहे हैं वैसे वैसे नहीं सरकार को लेकर लोगों की भी चर्चा भी बन रही है सभी राज़ितिक पार्टियों के निताओं के सरकार बनने के अपने अपने दावे हैं और निताओं के दावों का दंखम तो चारतारी को ही पढ़ना माने के बात पता चल पाएगा उत्रागट भाजपार्ट संक्यक मोडशा के प्रिदेश अध्यक्ष इंतजार हुसेया ने कहा कि देश के प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी ने जिस तरीके से देश में इमका सरकार बनने जा रही है जिस परकार से प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी जी ने काम किया है उसका जनादेश जनता ने दिया है हमारे देश में साथ चरणों में चुनाब थे छे चरणों का चुनाब हो चुके हैं और छे चरणों में इस पस्ट हो चुका है कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी तीसरी बार प्रधान मंत्री बनने जा रहा है। कमी का कारण बता रही है। यात्री इतना तरही तरही कर रहा है कि हम बजार में घूमते हैं तो यात्री हमें बार बार कहता है कि पचास पचास रुपे की हमें पानी खरीद के पीना पड़ रहा है। चारदा में यात्रा के दौरान यात्यात नियमों को अलंगन करने वाले लोगों के खिलाव पुलिस ने सक्सरुक अख्तियार कर लिया है। पौरी पुलिस ने शुनगर में यात्यात नियमों को अलंगन कर सडको परारशक रूप से हूटर बजाने वालों के खिलाव अभियान चुलाया। साथी उनका चालान भी किया, इसके अलावा चेकिंग के दौरान शीशे पर काली फिल्म चुड़ाने वाले वाहनों को भी रुका गया। साथी काली फिल्म उतार कर वाहन सौमी के खिलाव चालानी कारवाई की गई है। वारिस पुलिस दिखशक पौडी लोकेश्वर सिंग ने का कि यातियात यहमों को लंगन करने वालों के खिलाव पुलिस सक्ति से अभियान चुलाएगी। उन्होंने आफजन से यातियात यहमों का पालन करने की इस दौरान अपील की है। अधिकि चारधा म्यात्रा के समय काफी वाहन हमारे बाहर के राजियों से आते हैं। जिसमें कई बाहर के ऐसे विक्ति भी आते हैं जो की मोटर वाहन अदेनें का उलंगन करते हुए नूसिंस फैलाते हैं। ऐसे वाहनों की हम रेगृलर चेकिंग कर रहे हैं और इस चेकिंग क अभियान में जितने वी वहन हमें इस प्रकार से मिल रहे हैं हमी वुरुदनी वहन सा कर रही की जा रही है। एक तर चुट्टियों का सीजन उस पर चारधा म्यात्रा और उस पर वीकेंड के चलते इतनी बड़ी संख्या में शधालू हरदवार पहुंचे हैं कि पूरा हरदवार जाम के जाम से जूज रहा है क्या हाइवे हो क्या अंदर शेहर के सड़के सभी जगा जाम ही जाम है हाइवे पर बड़ी संख्या में देश बर से आए वहान इस समय खसक कर दिली हर्याणा पंजाब उतर प्रदेश से बड़ी संख्या में आ रहे वानों की चलते जाम है जगजगज जाम से यहां यात्री भी परिशान हो रहे है वही पुलिस करमियों को भी स्च्वाम से जूजना पड़ रहा है बीशन गर्मी पड़ रही है तेज दूप के चलते शधालू गाड़ेओं से चल तो रहे हैं अगर इसके बाद भी उन्हें काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है हाईवे पर गाड़िया रेंग रेंग कर चल रही हैं हाईवे पर इतनी गाड़िया निखाय दे रही है कि उनके कतार पूटने में नहीं आ रही मुनिकी रेती थाने शेत अंतरगत स्वामी नरायन खाट पर नहाने के दोरान गंगा में वहे अनराई प्रगनेश का अभीक तक कुछ पता नहीं चल पाया है जल पुलिस और एस्टी आरफ की टीम लगातार गंगा में सर्च ऑपरेशन चला रही है प्रगनेश के गंगा में नहीं मिलने से उनकी पत्नी और बेटा काफी परेशान है जो लगातार पुलिस और एस्टी आरफ से संपर कर प्रगनेश के जानकारी जाने में लगे है मुनिकी रेती के इंस्पेक्टर तेश शहा, एस्टी आरफ के इंस्पेक्टर कविन शर्जवान ने कहा कि उनकी टीम स्वामी दरायन खार से लेकर बैराज जलाश है तक लगातार गंगा में प्रगनेश के तलाश के लिए सर्च ओपरेशन चला रही है गोताखोर भी गंगा के गहराई में उतर कर प्रगनेश को तलाश करने के कोशिशों में जुटे हैं फिलाल गंगा प्रगनेश का कुछ पता नहीं चलबाया है रुटके में प्रशासन से एक्टु टीम के साथ बिलकर रतिक्रमन हटवा अभियान चलाया था जिसमें शुएर के नालों और सुटको से एवाध अतिक्रमन बिल्डोजर के मादे में से एटाया गया रूटके नगणिका मभले ही जाए कि नालों की सफाई प्रफर तरीके से खी जा रही है जहां जहां इस तरह की बाते आरही है की उपर से नाले को स्लैप डालके चोग किया हुआ है वो जगें हम चिनित करवा रहे हैं और उसको हम अपील भी लोगों से कर रहे हैं कि खुद से वो हट वाले अन्य था कि इस्तितिय में अगर वो नहीं हटाएंगे तो हम लोग खुद से उसको हटाके और नाले को तो सफाई हराल में करवाएंगे हैद्वार की रानिपूर कोतवाली शेति के भादराबाद इंडिस्ट्रिल एरिया में इस्तित स्नोपाक कंपनी में बड़ा हासा हो गया मॉडलिंग मशीन की चपेट में आकर युवक की दर्दनाक मौत हो गई उट्राकन के मुख्य मंतरी पुषकर सिंग धामी यात्रा के विवस्ताओं को دेखने के लिए यात्रा पंजीकरन करे defined पर शिकेशक पहुंचे उन्होंने तमाम विवस्ताओं को बारेके से देखा इस दोरा श्रधालों से भी मुख्य मंतरी ने बातूटकी उन्होंने विलास से दिराया कि की किसी भी शुधालों को बिना दर्शुन के बापस नहीं दाने दिया जा आगा है। इसलि toc is बनते ही शुधालों को यांट पर भीजा जा रहा है। उन्होंने यात्रे के सिवधा मिलेगे तमाम प्रकार के स्टॉल का भी निरीक्षन किया है। सुप्रीम कोट में लंबित मामलों का सुला समझोता कि आधार पर इस सारण के लिए विशेश लोक अदालत लगने जा रही है। सकता है काक्या दिक जानकारी के लिए नई दिली से के हलप लाइं एक पांच एक शुने शुने से भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे जो जिला विदिक सेवा प्रादिकरण है इसका मुखे उदेशे होता है लोगों के बीच जो भी हमारे निर्बल असाय है खासकर उन लोगों के लिए निशुल्ख विदिक साहता प्रादान करना। इसी क्रम में जितने भी हमारे कानूनी जागरुकता शिविर होते हैं उनका आयोजन किया जाता है। शिविक्ति का शब कंकाल के रूप में कार सहीत नहर से दो साल बाद बरामत किया गया है। शिविक्ति नहर में गंगना रिशिकेश निवासी अरचित बंसल अपने बेटे तीन साल के रागव बंसल के साथ नहर के कार से दूब गया था। शिविक्ति कार और रचित बंसल का काफी खोजबिन के बाद भी कुछ पता नहीं चला था। कानपर के चर्चित इरफान सुलंकी आखजनी केस में MP MLA station court अपना फैसला सुना सकती है। कोटे महराजगन जेल से विधायक इरफान सुलंकी और इन आरोपी को तलब किया है। 12 आरोपियों में उसे विधायक उनके भाई समीत 5 आरोपे 15 से समय जा सकता है। साथ आरोपियों की चार सीट बाद में आने से गवाही नहीं हो सकी। कि इरफान पर फैसले को लेकर कानपरबिस ने अलर्ट खोशित कर दिया है। अर्देखे हम लोंने सभी जगा विजिट किया है और हमारी पुरी फोस लगी है। हमारे ACP, ADCP और बाकी फोस हमारी है। हमने इसको कई एर में फोस को लगाया है। और उमिद करते हैं कि जो सेप्टी सेक्योर्टी है, माननी हाई कोड के जो निर्देश है, उस पे हम लोग खरे उतरें। और केमपस को पुरे तरीके से चाक्षव बन किया गया है। फोस को मोके में जाके ब्रिफिया गया है कि कोई आसामाजी, कोई गैर कानूनी या कोई ऐसा तक दना इंट्री करें जो सेप्टी सेक्योर्टी को बात अक्ता है। राइबरेली में बेखॉल दबंगों ने माबाप की सहमती के बिना अपनी नावालिक लड़की को घर्स के अंदर से उठा कर जबरण शाधी रचा ली। अथाने में सुनमाई ना होने से हताज परितमाब आपने एक बार फिर बेटे से मिलने के लिए पुरिस दिक्षक कर रहा लें पहुंचकर गुहार लगाई है। दुखरन पांडे बोली से साहर लगी मालाग का अकेले हो और को एक साथ हैं। आपका टिकन मिला नहीं है और शिरोमणी याद तक हमसे दर्वाजग नहीं नहीं समझतूर प्रकास अगवाद राधेश्याम परधान सब का छोड़े हैं। आप मेरी बात सुनिए हमारे जानिप से नहीं कहिएगा। देखिए एक बात आप जाने सिरोमणी अगर अम्रीद भी देए तो काम थोरे कर वे जोन कोई ठगुरे बबबने कहें जोने लज्जी ठोड़े हम पहलगी आपका कियान हमेशा चाहिताना आपके संबान बना रहा है तो इसलिए आज है बावरिवा संजग कर्याति महतारी म कर गए रहा है पाओं पकड़े नहीं का अशिरबाद हो भी आशिरबाद है और कोई बात नहीं कहीं नहीं कुछ नहीं है आप लोग सब्सक्राइब मिस्रा शरीफ आदमी है आप से हम प्रामत कूर्मिक छेदी पंडी तडल विहारीक छेद्र होए चंद्भालतेवारीक छे है यह कहीं है बोट कर साकेर मुस्रा श्राइब हैं इति है आप के दावा करीग तरहारीक आप से समझे ली नाई करा कि हमसे वह सराफा हो रहा है जिनको ढलए करने के लिए समेधा कर्मी लाइंग मैंड योगी में टांसवार्म को ठंड़ा करने में हरा आदे घंटे बार जिसके चलते हैं साकारे करना बढ़ रहा है फ्रांसार्वर को बढ़ने के लिए करी पांच मेने पहले अधिकारियों के पास बीच दिया गया था लेटर लेकिन अभी तक विभाग के तरफ से कोई विवस्था नहीं की गई है कान्परस दिने में इस समय आवारा कुत्तों के द्वारा हमलों के खटनाएं लगातार बढ़ रही है जहां कुछ मेने पहले विधुन इलाके में तो वहीं बीते दिनों गुज़वनी आई ब्लॉक में कुत्ते के आतंक से कहीं लोग घाल हो चुके है वहीं आज फिर देराग गोविन नगर के CTI बस्ती में कुत्तों ने भाई बेन को अपना शिकार में ना लिया जुन में नाकर हमला कर दिया शोर सुनकर लोगों ने कुत्तों को भगाया लेकिन तब तक एक बच्ची ने दम तोड़ दिया वहीं दूसरा गंबी रूप से खायल हो गया अस्पताल में पड़ती जहां अक्रोशी तिस्थानी लोगों ने परिजनों के साथ CTI पेटरल पर्म के सामने शेवरक कर सड़क जाम कर दिया हंगामा करने लगे वहीं पुलिस परिजनों के साथ लोगों के समझाने में जूटी थे जले में आई अपराधों की बार बाइक सवार बदमाश ने सारफर वेफसाइट से दिहाड़े की लाकों की लूट गटना को अंजाम देकर सब भी बदमाश मौके से फरार हो गए मामरा सलोन गुतवाले शेतर के उचाहर रूर का है जहां दो युवक बाइक से अमर जेलर्स के यहां लॉकेट खरीदने के लिए आए थे युवक ने बाइस जार की लॉकेट खरीदी उसके बाद जब दुकानदार लॉकेट निकालने के लिए हाथ दूसरी तरह बढ़ाने के लिए उतरा तो सोने का डिबा नीचे रखा हुआ था दोरो बदमाश न डिबी को ठायर बाइक लेकर मौके से फरार होगे सारे घटना से स्टेवी कैमरों में कैड होगा ही पुलिस उनकी तराश में जुटी है गाज़ेबाद की जी आर्प पुलिस ने गुम्शुद्गी के 85 फोन के सफल अनावरन करते वे फोन मालिकों को सुपुर्द कर दिया बरामद हुए फोन की किमत लगभग 17 लाग से आपका फोन मिल चुका है जिसके बाद उनकी खुश्य का ठिकाना नहीं था असी मोबाइल फोन की कीमत सब करीब 17 लाग रुपे है आज इनके सौमियों को बुलाए गया है और उनके सुपूर्ट ये फोन किये जाए गाज़बाद के वेशारी सेक्टर एक के मैक्स अस्पताल के पास के जुग्या और उसके आसपास के जंगली शेत्रों में करीब डेर मिनट पर आग लगनी की सुषना पर फायर वेशारी स्टेशन ने दमकर की तीन गाड़िया मौके पर पहुंची और पंदर से बीस मिनट में आग पर काबू पाते हैं जुग्यों की ओर बढ़ने वागने संबल से एक ददना खबर सामनी आई यहाँ वीशन गर्मी में तपस्या कर रहे हैं साधू की मौत हो गई साधू को निश्टान के लिए आग जिला कर तपस्या कर रहे थी इस दरौन चानों की दबद विगड़ गए उन्हें सबताले जाने के दवरान हुन उन्हें दम तोड़ दिया साधू कमली वाले पागल बाबा के नाम से बशूर संबल के केला देवी इलाके में विश्व शान्ती और अश्या मुप्ती के लिए तपस्या कर रहे थे साधू की मौत, सत्तर साल के पागल बाबा अपने चारों तरफ आग जला कर तपस्या कर रहे थे, भीष्ण गर्मी में तबद खराब होने के विजर सुन की मौत हुए, स बीशन गर्मी में तपस्या करने की दुरान सन्थ की मौत पर कॉंग्रेस बढक गई है कहा कि अनुमती से प्रशन गर्म में पागल बाबा तक अपस्या कर रहे थे लग्टों के बीच में बैठकर तबस्या करने का अनुमती संबल से मांगी जब कि संबल का टेंपरेचर इस समय चालेश से से तालेश डिग्री तक है यानि कि तरहां से आग संबल के महासम में बरस रही है ऐसे में एस्दियम ने उस ब्रेद संथ की भावना को देस्टिकर हुए और इसे के साथ पिलाल कबरों में इतना ही आप बने रहे हैं नीज वाल इंडिया के साथ